कुछ दिन पहले तक बागेश्वर बाबा चर्चा में बने हुए थी जिन पर कई तरह के आरोप लगे थे वहें इन सब के बेश गुरुगराम के बदभाडी गाओं में एक बाबा है जिन पर लोगों की अपाश रधा है बाबा के भक्त उन्हें भगवान हनुवान जुए का अवतार वानते हैं खास बात तो यह है कि केवल गुरुगराम ही नहीं बलकि पूरे देश में बाबा के भक्त यहां उनसे मिलने के लिए और आशरवाद लेने के लिए आते हैं संत भजन महराज बाबा छोडवाली की समाधी बंधवाड़ी गाओं में हैं मानेता है कि जिन महिलाओ को पिशले 30-30 साल से उलाद नहीं मिली थी उन्हें इन बाबा के आशरवाद से उलाद मिली है उनकी कोक हरी हुई है और जो लोग लंबे समय से किसी भी बिमारी से ग्रस थी और डॉक्टरों की चक्कर काट कर ठक गए थी उनको बाबा ने अपना अशरवाद दिया है और उन्हें निरोगी बनाया है तो एक ना सब की सोच है कोई कैसा विश्वास कर रहा है कोई कैसा विश्वास कर रहा है पर यहां जितने भी भगत आ रहे हैं कोई लखनव से आ रहा है कोई कानपूर से आ रहा है कोई सौनी पस से आ रहा है किसी का कुछ काम है तो यहाँ भला हो रहा है और यहां हजारों में नहीं कुछ दिन लाकों में संक्याएगी क्योंकि ये हमारी बस्तिका इतना सहय होंग है और सभी भगतों का सहय होग है दूर दूर से हैदरावास से, भंबई से, दूर दूर तक यहाँ पबुलिक आ रही है, इसलिए आ रही है कि यहा हुआ है पड़ा क Supreme निवार सेवा है, सब भगतों का भाला हो, किसी गरीब की बेटी है, उसमें हम सहयोग करें, किसी गरीब का मकान है, जा गरीब है, उसके मिसाहिता करें, हमारा ये फ़र्जे, हमें जो यहां चंदा देने के लिए बोलता है, उससे उल्टा, कहते हैं हमें कुछ नीची यह और बोलना भी मत, खाली गरीब होगी, मदद करो, पक्षी को दाना डालो, जलहरी भरो, और भूके को रोटी खिलाओ, प्यासे को पानी पिलाओ, बुरा मत देखो, बुरा मत करो, हम तो इसमें खुश हैं, और हमारा ना बहुत मन खुश हैं, मेरा ये चेला भजन भगत जी, सं कहते हैं, बहता पानी रमता जोगी, इनके कदीम होने लगना चाहिए, इस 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 बच्चे की उमर देख लो, अब तो संत हैं, मैं भी ना इसकी बहुत इज्जत करता हूं, और इसने पूरी बस्ती तार दी, पूरी बस्ती तार दी, बंदवारी गाम, कि नाम कर दिया कि ब हो लोगा कि मेरा है हशिर्वाद है कि हाँ लाको में शंका देगी और बलो, बालाजी महलाजी की जब को रही ना ओए जब एक हमारे बहुचक भाह धर साथिया को, धूर हमारा स्वेंब भाहुचक को दर्शहात हो, और रहिवात करने वाले जो भी हो भगत जन जो भी बगत जन जुड़े हमारी माता वेन हमारे भाई बंदू बुजूर गया जो भी समंदीर से जुड़े हुए यह अनमान जी की किरपा भाई अपने कोई किरपा नहीं देखो इसके हर बात के दो पहलो होते अंधिविश्वा दोक्टर हमारे साइंस इस चीज़ को मान चुकी है कि हाँ की सकती कुछ है की सकती कोई ऐसी दर आपर कोई पॉजिटिव उरजा है जो सब कुछ बदल रही है देखो आप बड़े कि मीडिया में तो आप बहुत जानकार होंगे सर्फिव मैं आपसे बात मैं बींपूछो तो उसी परम्परा एक कृपा हो रही है और इसी परमपरा को हम निवह आ रहे ने हैं अज्क्र टाइम किया है कि डेल्ट तक्राों क्यों ते को ये कहते कि पेड़ की छाया संत की माया और भगवान की किरपा पर संदे नहीं होता और रही बात आप इस चीज़ को मेरे से कुझ रहे परजा बैटी परजा सु पूछो मैं इस चीज़ को आप क्या चमतकार बता सको देख चमतकार करो सोहनमंजी न करो हमारे जो कुल गुरुब पर पुझने हमारे संत बाबा जोहडवाले न करो और तीसार हमारे गुरुजी के अंपासिरवाद सुनके किरपा सो सिद्धोर और जंता बताएगी आप पूछो जंत और इसलिए लोग संत भश्वन महाराज बाबा जोडवाले को बहुत मानते हैं आपको बता दें कि बंदवाडी गाओं में भगवान हनुमान जुई का मंदिर है जहां पर पिछले एक हफते से संत भश्वन महाराज बाबा जोडवाले तपस्या कर रहे थे और आज जब उनकी तपस्या पूरी होने वाली है तो लोगों में काफी जोश है और वो बेहत खुश भी हैं क्योंकि वो जानते हैं कि संत भश्वन महाराज बाबा जोडवाले केवल और केवल अपने प्रशन लोगों पर उनको बताते हैं और उनकी आफ्ता बढ़ती है तो सब लोग यहां जोड़ते और आते हैं उसी परकार उन्हीं के मादम से मैं भी एक हुझ जोड़ा हुझ यह तो आपने हैं मुझूदा पब्लिक से अंदाजा लगा लिया हुगा और पहले इस तरह के संथ हैं और आपने देखा होगा इस दान पर कोई किस तरह का चंदा नहीं चड़ता यहां लोगों के दुख हरे जाते हैं हर सनिवार भी आप आगे देखेंगे और बिछले 6-7 सा लोगों के सेवा और लोगों के का था। जीत्तों आप को पता चुर फिस्ताने का हिन जान से नहीं द्यारहों IEST सब्सक्राइब करें गुरूग्राम प्लस और फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और हां बेल आइकन दबाना ना भूलें आप हमें कॉल और वत्सैप भी कर सकते हैं हमारा नमबर है 9643107600